General science one liner की और भी पिछली वीडियोस देखने के लिए आप हमारे चैनल पर प्लेलिस्ट को चेक कर सकते हैं, वहां पे सारे वीडियो आपको एक तरीके से आपको मिल जाएंगे एक साथ में। ओके, तो आइए आज की क्लास को स्टार्ट करते हैं। पौधों में प्रोटीन के संश्लेषण, प्रकाश के संश्लेषण और वसा का संश्लेषण क्रियाओं के लिए कौन आवश्यक होता है? तो यानी कि जो पौधों में प्रोटीन संश्लेषण होता है, प्रकाश का संश्लेषण होता है और वसा का संश्लेषण होता है, इसके लिए जो आवश्यक होता है वो होता है आपका मैग्नीशियम, ठीक है ना। आपके क्लोरोफिल में मैग्नीशियम भी होता है, ठीक। ऊर्जा का सिक्का किसे कहा जाता है? तो ऊर्जा का सिक्का कहा जाता है एटीपी को, यानी कि एडिनोसिन ट्राइफॉस्फेट, ठीक है, इसे बोला जाता है आपका ऊर्जा का सिक्का। नेक्स्ट हमारा है, मनुष्य में कितनी जोड़ी कपाल तंत्रिकाएं होती हैं? तो कपाल तंत्रिकाएं होती हैं आपकी बारह जोड़ी कपाल तंत्रिकाएं, ठीक। लेकिन अगर मैं आपसे पूछ लूं कि मनुष्य में कितनी जोड़ी स्पाइनल तंत्रिकाएं होती हैं, तो आप लोग कमेंट करके बताना कि कितनी जोड़ी स्पाइनल तंत्रिकाएं होती हैं। नेक्स्ट हमारा है, एक वाट घंटा किसके बराबर होता है? तो एक वाट घंटा होता है छत्तीस सौ जूल के बराबर। कपाल का क्या अर्थ होता है? तो कपाल को बोलता है क्रेनियल, ठीक है, ये भी याद रखना इंग्लिश में। बैक्टीरिया को नष्ट करने के लिए किस प्रकाश किरण का प्रयोग किया जाता है? तो बैक्टीरिया को नष्ट करने के लिए पराबैंगनी विकिरण का उपयोग किया जाता है, यानी कि अल्ट्रावायलेट रेज का। पराबैंगनी विकिरण यानी कि अल्ट्रावायलेट रेज की जो है खोज किसने की थी? तो ये की थी रिटर ने, ठीक है। क्राम्पटन प्रभाव किन किरणों में होता है? तो जो आपका क्राम्पटन प्रभाव होता है ये आपके एक्स किरणों में होता है, ठीक है। तो क्राम्पटन इफेक्ट एक्स किरणों में। पौधों में मूल रोमों द्वारा जल जिस प्रक्रिया से अवशोषित किया जाता है उसे क्या कहते हैं? तो परासरण या फिर ऑस्मोसिस, ठीक है। तो आपके जड़ होते हैं आपके जमीन के अंदर, तो वो जल जिस तरह से अवशोषित करते हैं उसे बोलते हैं ऑस्मोसिस की प्रक्रिया के द्वारा ये जल को अवशोषित करते हैं। सीकम किसके पाचन में काम आता है? तो सीकम जो है ये छोटी आंत का हिस्सा है, ठीक है। तो अब ये एक अवशोषी अंग के रूप में बचा हुआ है और ये सेलुलोज के पाचन के लिए इंपॉर्टेंट होता था आपका सीकम। जड़त्व आघूर्ण का क्या मात्रक होता है? तो किलोग्राम मीटर स्क्वायर होता है आपके जड़त्व आघूर्ण का मात्रक।